बाटला हाउस कल हो ना हो और सलामे इसक जैसी फिल्म बनाने वाले बॉलिवोट के दिगज डिरेक्टर निखिल आडवानी चार साल के लंबे अंतराल के बाद डिरेक्शन में वाफसी कर रहे हैं वह जौन अबराहिम के साथ अपनी फिल्म वेदा लेकर आ रहे हैं नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबी का हमारे यूटूब चैनल दकिंग आप टेविल में तो चैनल को सब्स्राइब कर लिजे और वीडियो के साथ बने रहें बॉलिवोट की अपकमिंग मुवी वेदा का टीजर रिलिज हो गया है एक्शन थ्रिलर में जौन अबराहिम के साथ सर्वरी वाग की जोड़ी दिखाई देगी फिल्म का पोस्टर काफी पसंद किया गया था अब मुवी का धमाकेदार टीजर सामने आया है फिल्म में जौन अबराहिम के कारेक्टर को काफी ज़्यादा धासू दिखाया गया है और वहीं सर्वरी ने भी अपनी अदाकारी दिखाई है पिछले महीने वेदा की अनाउंसमेंट हुई थी और एक दमदार पोस्टर भी रिलिच किया गया था इसके बाद सही फिल्म को लेकर लोगों के बीच काफी ज़्यादा हाइव क्रेट हो गया था फिल्म में जोन अबराम के साथ सर्वरी वाग मुख्य भुमिका में होंगे पोस्टर की पहली जलकी ओडियोंस की दिलों पर एक चाप छोड़ गई थी अब बारी है टीजर की टीजर में जोन अबराम और सर्वरी वाग एक्शन आवतार में दिखाई दे रहे हैं टीजर की सुरुवात वेदा यानि सर्वरी वाग से होती है जो विद्रोही बन सिस्टम के किलाब आवाज उठाने के लिए आगे बढ़ती है अपने हक के लिए लड़ाई में वेदा को कई मुश्किलों से लड़ना पड़ता है तमाम परिस्थितियों में भी वो चट्टान की तरह खड़ी रहती है जब टीजर में जॉन अबराम की एंट्री होती है वो कहते हैं मुझे लड़ना नहीं आता सिर्फ जंग लड़नी आती है जब दुस्मन पूछते हैं कि वो कौन है तब जॉन जवाब में कहते हैं वो बाब हैं टीजर में फोल ऑन एक्षन दिखाई दे रहा है जॉन और सरवरी मिलकर दुस्मनों का खात्मा करने के लिए एक साथ आगे बढ़ते हैं एक सीन में हमें तमन्ना भाटिया भी नजर आती है जॉन अब्राम और सरवरी वाग की वेदा कर निर्दे शन निखिल अढ़ानी कर रहे हैं अभी नएक साथ साथ जॉन अब्राम ने फिल्म को प्रोडूस भी किया है बंटी और बबली 2 के बाद एक बार फिर सरवरीवा की अदाकारी फिल्म में दिखाई देने को मिलेगी खैर दोस्तों मूवी 12 जुलाई 2024 को सिनमा गरों में रिलिज होने वाली है दोस्तों फिल्म में इस्तरी के अभिसेक बनरजी भी विलन की भूमिका में दिखाई देंगे बताया जा रहा है कि फिल्म वेदा एक वास्तवी घटना से प्रेरीत है अगर आपने टीजर देखी है तो आपको टीजर कैसा लगा कॉमेंट में ज़रूर बताएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद